केंद्रिय प्रोडूशन ने अंतरन बोड हर्याना में एक बड़ा एक्शन लेने जा रहा है प्रोलूशन वग अगर ये एक्शन लेता है तो हर्याना के तीन बड़े थर्मर पावर प्लांट बंध हो सकते है केंद्रियर प्रोदूशन विभाग हरियाना के तीन पाउर प्लांट पर एक्शन की तैयारी में है अगर ऐसा होता है तो दिल्ली में अंधिरा जा सकता है तब होगा जब 15 दिनों के अंदर हरियाणा के तीन बड़े थर्मर पार प्लांट केंद्रिये प्रदुरूशन विभाक को नोटिस का जवाब नहीं दे थे दरसल पराली के बाद अब कोईले से चलने वाले थर्मर पाउर प्लांट पर केंदरे प्रजूशन नियंदरन बॉर्ट की नजरे है वो स्टेंडर्स को अचीव करना था तबी जो 31 जनवरी 2020 को सीपी सीगे निको नोटिस जारी किया है जिसमें दर्शाय गया है कि अभी तक ये स्टेंडर्स अचीव नहीं करें और ना ही ये सिस्टम लगाया गया है और उसकी प्रोसेस भी एस पर नोटिस अभी तक जारी नहीं करी है SPM प्रोजेक्ट लगाने के लिए सरकार पहले से ही धर्मर पावर प्लांट को आदेश दे चुकी है पर जवाब ना मिलने पर कारण बताव नोटिस जारी कर 15 दिन का समय दिया गया और अब भी अगर ये धर्मर पावर प्लांट इन प्रोजेक्ट को लगाने में आनाकानी करते हैं तो हर्याणा के लोग बिजली के कटों से बेहाल तो होंगे ही साथ ही दिल्ली को जाने वाली बिजली के सप्लाई पर भी पूरी तरह से रोग लग सकती है और ये तो आफ देख रहे हैं कि निशन को डेबाई डे बड़ी रहा है चाहिए ये वाटर पॉलीशन है तो उसी साब सेंट्र प्लूशन में वो अकने जो स्टैंड़र्स हैं और स्टैंडर्स हैं और जो भी इंडस्ती हैं खास कर जब सब्सक्राइब कर लेकर इनको इन उहार्म में बनता है तो इसलिए इनके जो स्टेंडेड है उस टिंजेट बनाए गया है उससे करने से तो डेफिनिटली एनवायर्मेंट क्लीन करने के उसमें बनेफित में गया है